प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro tak, नो your fate.
हम आपको आज बताने वाले हैं कि आपकी जन्म की तारीख के हिसाब से आपकी शिक्षा कैसी होती है, आपका करियर कैसा रहता है और साल दो हज़ार तेईस में आपका करियर कैसा रहने वाला है। सबसे पहले जानते हैं कि आपकी जन्म की तारीख का आपके करियर से क्या संबंध है। देखिए, आपकी जन्म की तारीख का संबंध किसी एक विशेष ग्रह से होता है। जो बेसिक नंबर हैं, मूल अंक हैं, वो कुल मिला के एक से लेकर नौ तक हैं। उसके बाद दस या दस के आगे के जो नंबर हैं वो मूल अंक नहीं हैं, वो कंपाउंड नंबर हैं। तो मूल अंक एक से लेकर नौ तक हैं और हर अंक का संबंध एक विशेष ग्रह से है। उस ग्रह से व्यक्ति का जीवन पूरी तरह से निर्धारित होता है। अगर आपका नंबर एक है तो आप सूर्य से प्रभावित रहेंगे जीवन भर। अगर आपका नंबर छह है तो आप पूरी तरह से जीवन में शुक्र से प्रभावित रहेंगे। तो जिस तरह का नंबर है आपकी जन्म की तारीख का, उस तरह का ग्रह पूरी तरह से आपके जीवन को निर्धारित करेगा और उसी ग्रह से संबंध रखता हुआ करियर व्यक्ति आम तौर पर अपने जीवन में चुनता है। जिस तरह के नंबर का, जिस तरह के अंक का आपके ऊपर ज्यादा प्रभाव होता है, वैसे ही करियर की तरफ आप जाते हैं या वैसे ही करियर का चुनाव करते हैं। अगर उसके विपरीत दिशाओं में करियर होता है तो व्यक्ति के जीवन में बाधा आ जाती है। यानी अगर आपका अंक कहता है कि आपको व्यापार करना चाहिए और आप नौकरी करने लगते हैं तो आपकी नौकरी में बाधाएं आनी शुरू हो जाती हैं। यानी जिस तरह के करियर का इशारा होता है उस तरह के करियर की तरफ जाना चाहिए। अलग अलग वर्षों का और अलग अलग महीनों का भी अंक होता है। जैसे मान लिया दो हज़ार तेईस का अंक है सात और दो हज़ार तेईस में अप्रैल का अंक है चार, तो दो हज़ार तेईस में अप्रैल का जो अंक है वो हो जाएगा दो, क्योंकि वो हो जाएगा ग्यारह। तो अलग अलग वर्षों और अलग अलग महीनों के अंक होते हैं और इन अंकों का प्रभाव आपके जीवन पर जरूर पड़ता है। यानी अगर हम बहुत गहराई से समझना चाहें तो केवल आपकी जन्म की तारीख से जान सकते हैं कि किस साल में आपका करियर कैसा रहेगा और किस साल के किस महीने में आपको सफलता मिलेगी और किस साल के किस महीने में आपके लिए मुश्किलें पैदा होंगी।
तो अगर आपको अपने जन्म का साल नहीं पता है, जन्म का समय नहीं पता है, कोई बात नहीं, केवल जन्म की तारीख के आधार पर भी आप बहुत कुछ जान सकते हैं और बहुत कुछ पा सकते हैं। बात करते हैं नंबर एक की, वन नंबर की। अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की एक तारीख है, दस तारीख है, उन्नीस तारीख है या अट्ठाईस तारीख है,
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro tak, नो your fate.
तो इसको जोड़ करके देखिए, इसका नंबर आता है एक, यानी ये एक नंबर वाले लोग हैं। और एक नंबर वालों का संबंध होता है सूर्य के साथ, यानी जिनकी भी जन्म तारीख का जोड़ टोटल एक आता है उनका संबंध होता है सूर्य से। इनकी शिक्षा में सामान्य रूप से बाधाएं आती ही हैं। आमतौर पर आप देखेंगे कि एक अंक वालों की शुरुआती शिक्षा बहुत अच्छी होती है। जो मिडिल एज की शिक्षा है, जो मध्य की शिक्षा है, आमतौर पे पंद्रह सोलह साल से लेके अट्ठाईस तीस साल तक वहां पर थोड़ी प्रॉब्लम होती है, उसके बाद ठीक हो जाता है। यानी मध्य में शिक्षा प्राप्त करने में इनको दिक्कत होती है। अगर आपका नंबर एक है तो आपके लिए शासन का क्षेत्र, प्रशासन का क्षेत्र, चिकित्सा का क्षेत्र और राजनीति का क्षेत्र आपको फायदा पहुंचा सकता है। इन क्षेत्रों में सफलता पाने की संभावना आपके लिए ज्यादा होती है। अगर आपका अंक एक है तो आप किसी भी क्षेत्र में रहिए, आप विद्यालय के अध्यापक बन जाएं या चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी बन जाएं, जिस भी क्षेत्र में रहेंगे उस क्षेत्र का नेतृत्व करेंगे। लीडिंग कैपेसिटी, नेतृत्व करना एक अंक वालों के पास जरूर होता है। इसलिए अगर ये छोटी जगह पे भी रहेंगे तो वहां पे भी चीजों को कंट्रोल करेंगे, नेतृत्व करेंगे, इसकी संभावना रहती है। जीवन के आरंभ से ही इनके करियर की शुरुआत हो जाती है, यानी आमतौर पे एक अंक वालों का करियर उम्र के अट्ठारह बीस साल से ही शुरू हो जाता है। करियर इनका थोड़ा जल्दी शुरू होता है।
अब करियर को बेहतर बनाना चाहते हैं, आपका जो भी करियर हो, अगर अंक एक है आपका और आप चाहते हैं कि आपका करियर अच्छा हो, तो आपको भगवान सूर्य की उपासना करनी चाहिए। रोज सुबह एक लोटा जल भगवान सूर्य को समर्पित करें, सूर्य देव के मंत्र का जप करें या आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। रोज सवेरे ऐसा करना आपके लिए बहुत अच्छा होगा। यानी आप अगर करियर में किसी भी तरह की मुश्किल से परेशान हैं और आपका अंक एक है तो सूर्य देव की उपासना करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। साल दो हज़ार तेईस में अगर हम देखें तो आपके करियर में थोड़ा सा उतार चढ़ाव दिख रहा है, इसलिए साल दो हज़ार तेईस में सूर्य की निरंतर पूजा करने से आपको लाभ अवश्य होगा।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट astrologer से।